दोस्तों, इस समय अगर हमारी वायुसेना किसी फाइटर जेट पर सबसे ज़्यादा भरोसा करती है तो उस फाइटर जेट का नाम सुखोई 30 एमकेआई है और दूसरे नंबर पर हमारी वायुसेना किसी फाइटर जेट पर भरोसा करती है तो उस फाइटर जेट का नाम Mirage 2000 है। Mirage 2000 वही फाइटर जेट है जिसकी मदद से हमने बालाकोट में एयर स्ट्राइक की थी। Mirage 2000 फाइटर जेट को लेकर हमारी वायुसेना का ये प्लान है कि हम अपने Mirage 2000 फाइटर जेट का इस्तेमाल 2035 तक करने वाले हैं और 2035 के बाद हम अपने Mirage 2000 फाइटर जेट को अपने Tejas mark two fighter jet की मदद से पूरी तरीके से रिप्लेस कर देंगे। लेकिन इन Mirage 2000 फाइटर जेट को लेकर इस समय भारत के सामने सबसे बड़ी दिक्कत यह होती है कि फ्रांस ने इन फाइटर जेट के प्रोडक्शन को बंद कर रखा है, जिस कारण Mirage 2000 के पार्ट्स को मिलने में काफ़ी दिक्कतें होती हैं। और अगर ये पार्ट्स हमको कहीं से मिल भी जाते हैं तो हमको इन पार्ट्स की कई गुना कीमत चुकानी पड़ती है। इसीलिए भारत अपने Mirage 2000 फाइटर जेट को मेंटेन रखने के लिए दूसरे देशों से पुराने Mirage 2000 फाइटर जेट को खरीदता है और इन पुराने Mirage 2000 फाइटर जेट की मदद से ही हम अपने Mirage 2000 फाइटर जेट की फ्लीट को इस समय मेंटेन रखते हैं। लेकिन अब भारत के पुराने Mirage 2000 फाइटर जेट के लिए एक सबसे बड़ी खुशखबरी आ चुकी है, क्योंकि अब फ्रांस की तरफ़ से भी ये प्लान किया गया है कि हम अपने Mirage 2000 फाइटर जेट का इस्तेमाल 2035 तक करने वाले हैं। इसीलिए ही अब फ्रांस अपने पुराने Mirage 2000 फाइटर जेट को फर्दर मॉडिफाई करने वाला है। और इस अपग्रेड प्रोग्राम को फ्रांस इसलिए भी शुरू करना चाहता है क्योंकि फ्रांस ने यह प्लान किया था कि हम जल्द से जल्द अपने Mirage 2000 फाइटर जेट को रफाल फाइटर जेट की मदद से रिप्लेस कर देंगे। लेकिन इस समय ये चीज़ फ्रांस के लिए बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि इस समय फ्रांस के पास में रफाल फाइटर जेट के भर भर कर ऑर्डर आ रहे हैं। फ्रांस इन ऑर्डर को पूरा नहीं कर पा रहा है। इसीलिए ही अब डसोल्ट एविएशन की तरफ़ से Mirage 2000 फाइटर जेट के पार्ट्स के प्रोडक्शन को करना शुरू कर दिया जाएगा और डसोल्ट एविएशन की तरफ़ से कुछ मॉडिफिकेशन भी अब Mirage 2000 फाइटर जेट में किए जाएँगे और जैसे ही फ्रांस के Mirage 2000 फाइटर जेट अपडेट हो जाएँगे, उसके बाद फ्रांस की तरफ़ से ये अपडेट पैकेज भारत को भी ऑफ़र किया जा सकता है। और यदि हमारे पुराने Mirage 2000 फाइटर जेट अपडेट हो जाते हैं तो उसके बाद हमारे Mirage 2000 फाइटर जेट पहले से ज़्यादा ज़्यादा शक्तिशाली हो जाएँगे और हमको अपने Mirage 2000 फाइटर जेट के कंपोनेंट को लेकर दूसरे देशों के पुराने फाइटर जेट के ऊपर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको फ्रांस से फिर से अपने Mirage 2000 फाइटर जेट को अपग्रेड कराना चाहिए, हाँ या फिर ना? इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.